हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल रस्तोगी कोचिंग में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के रसायन विज्ञान में आज हम लोग पढ़ेंगे मेथिल एल्कोहल का रासायनिक गुण। पिछले वीडियो में जो है मेथिल एल्कोहल बनाने की विधि बताया गया था, उसके भौतिक गुण बताया गया था और कुछ जो है रासायनिक गुण के बारे में भी बताया गया था। यदि उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जाकर के उस भाग का वीडियो आप देख सकते हैं। तो रासायनिक गुण क्या हैं, अब एक एक रासायनिक गुण को जो है आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में क्या कीजिएगा, नोट करते चलिएगा। तो यहाँ पिछले वीडियो में जो है चार जो है रासायनिक गुण बताया गया था। तो पांचवा जो है रासायनिक गुण जो है नोट कर लीजिए। पांचवा क्या है, तो थायोनिल क्लोराइड से अभिक्रिया। अब ये थायोनिल क्लोराइड से क्रिया कौन करेगा, तो मेथिल जो है एल्कोहल जो है क्रिया करेगा। तो थायोनिल क्लोराइड से क्रिया, क्लोराइड से क्रिया से क्रिया, तो थायोनि थायोनिल क्लोराइड से क्रिया करेगा तो क्या बनेगा। तो अब यहाँ पे इसके आगे लिख लेंगे कि जब मेथिल एल्कोहल थायोनिल क्लोराइड से जब अभिक्रिया कराई जाती है तो मेथिल क्लोराइड बनता है। क्या बनता है, मेथिल क्लोराइड बनता है। तो यहाँ पे लिखेंगे इसके आगे, जब जब मेथिल एल्कोहल, जब methyl alcohol methyl alcohol thionyl, methyl alcohol thionyl chloride से क्रिया होती है, thionyl thionyl chloride thionyl chloride से क्रिया कराई जाती है, क्रिया कराई जाती है, कराई जाती है तो क्या बनता है, मेथिल कराई जाती है तो मेथिल मेथिल क्लोराइड बनता है, मेथिल क्लोराइड बनता है, क्लोराइड बनता है।
तो मेथिल क्लोराइड बनता है। तो अब इसका रिएक्शन लिख लेंगे। जैसे अब यहाँ लिखेंगे C H three O H, इसका नाम क्या है, मेथिल एल्कोहल है। और जो है क्रिया किसे करेगा, S O C L two, इसका नाम है थायोनिल क्लोराइड। अब जब थायनो, थायोनिल क्लोराइड से जब क्रिया होता है तो क्या बनता है, C H three C L, इसका नाम है मेथिल क्लोराइड बनता है। प्लस उसके साथ जो है एस ओ टू मतलब सल्फर डाइऑक्साइड गैस भी बनता है और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भी बनता है। तो मेथिल एल्कोहल थायोनिल क्लोराइड से जब क्रिया कराई जाती है तो क्या बनता है, मेथिल क्लोराइड तथा सल्फर डाइऑक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनता है। तो इस रिएक्शन को जो है आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट कर लीजिए। अब अगला जो हम लोग पढ़ेंगे हैलोजन अम्लों से क्रिया। अब हैलोजन अम्लों से क्रिया जब होगा तो क्या-क्या बनेगा, तो इसके आगे लिखेंगे कि मेथिल एल्कोहल जब किसी हैलोजन अम्लों से जब अभिक्रिया करता है तो एल्किल हैलाइड या हैलो एल्केन बनता है। तो यहाँ पे लिख लेंगे आप methyl alcohol, methyl alcohol, methyl alcohol जब, जब किसी, जब किसी हैलोजन, हैलोजन, हैलोजन अम्लों से, हैलोजन अम्लों से, अम्लों से अभिक्रिया, अम्लों से अभिक्रिया करता है, करता है तो क्रिया करता है तो alkyl halide, alkyl halide, alkyl halide बनता है, एल्किल हैलाइड बनता है। तो क्या लिखा गया है, जब मेथिल एल्कोहल जब किसी हैलोजन अम्लों से क्या कराई जाती हैं, अभिक्रिया कराई जाती हैं, तो क्या क्या बनता है, एल्किल हैलाइड बनता है। अब यहाँ जैसे लिखेंगे, जैसे C H three O H, अब C H three O H जो है और यह जो है हाई हाइड्रोजन ब्रोमाइड, ये ब्रोमाइड क्या है, तो हैलोजन है। तो अब यहाँ पर जो है हाइड्रोजन जो ब्रोमाइड के साथ जो है क्रिया कराई जाती है तो क्या बनता है, तो यहाँ पर जल बनता है और उसके साथ जो है सी एच थ्री बी आर बनता है। अब यहाँ पे जो है अगला जो है C H three O H जो है, C H three O H जो है एच आई से क्रिया कराई जाती है तो गर्म करने पर क्या बनता है, तो जल बनता है और उसके साथ जो है सी एच थ्री और क्या बनता है, आई बनता है। बस थोड़ा सा ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ बी आर है तो लास्ट में बी आर लिखेंगे, यहाँ पर आई है तो लास्ट में आई लिखेंगे। अगला जो लिखना चाहे तो लिख लेंगे कि C H three O H जो है, C H three O H hydrochloric अम्ल के साथ जब क्रिया करती है तो क्या बनती है, जल बनती हैं और उसके साथ जो है सी एच थ्री और क्या बनता है, सी एल बनता है। मतलब ये एल्किल हैलाइड में आता है। किसमें आता है, यह एल्किल हैलाइड कहा जाता है। और यह जो है हाइलोजन, जैसे कौन कौन हाइलोजन होते हैं, हाइलोजन क्रोमी, ब्रोमीन, आयोडीन जो है क्लोरीन, ये क्या हैं, हाइलोजन तत्व कहा जाता है। तो यहाँ पर जो है हाइलोजन से जब क्रिया किया गया है तो क्या बना है, एल्किल हैलाइड बना है। तो आप सभी विद्यार्थी ये तीनों रिएक्शन को जो है क्या कीजिएगा, अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा। और लास्ट में ध्यान दीजिए, यहाँ पर क्या एच बी आर है, यहाँ पर एच आई है और यहाँ एच सी एल है। तो एच सी एल और देखिए लास्ट में सी एल है, आई है, बी आर है। तो इसे अपने कॉपी में ज़रूर नोट कर लीजिएगा। अगला जो क्रिया है फास्फोरस हैलाइड से अभिक्रिया। ये फास्फोरस हैलाइड से अब अभिक्रिया करेगा तो क्या बनेगा, तो यहाँ लिखेंगे फास्फोरस, फास्फोरस, फास्फोरस हैलाइड से क्रिया, फास्फोरस हैलाइडो से क्रिया, हैलाइडो से क्रिया या अभिक्रिया लिख सकते हैं। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, फास्फोरस हैलाइडो से क्रिया जब करेगा तो क्या क्या बनेगा। तो अब यहाँ लिखेंगे जब मेथिल एल्कोहल, क्या लिखेंगे, जब methyl alcohol, methyl alcohol, methyl alcohol हाल की क्रिया, मेथिल एल्कोहल की क्रिया, क्रिया फास्फोरस हैलाइड से, फास्फोरस, फास्फोरस हैलाइड से कराई जाती हैं, हैलाइड से, हैलाइड से कराई जाती हैं, कराई जाती हैं, जाती हैं तो क्या बनता है, हैलो एल्केन बनता है, हैलो एल्केन बनता है, हैलो एल्केन बनता है।
तो अब इसके रिएक्शन को समझ लेते हैं। क्या है, मेथिल जो है, क्या लिखेंगे, C H three O H, ये मेथिल एल्कोहल है। और यहाँ जो है फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से जब क्रिया कराई जाती है, फास्फोरस ट्राइक्लोराइड है, क्या है, फास्फोरस ट्राइक्लोराइड है, जब इसकी क्रिया कराई जाती है तो क्या बनेगा, H three P O three, phosphorus हम इसको कहते हैं, और यहाँ क्या बनेगा C H three C L, और ये क्या है, एल्केन हो जाएगा, C H three C L. तो यहाँ पे जो देखेंगे तीन यहाँ लगा देंगे और यहाँ पे जो है तीन लगा देंगे, क्योंकि क्या है, संतुलित करना है। तो संतुलित करने के लिए जो है यहाँ तीन लगाया गया और यहाँ पर तीन लगाया गया। तो क्या बना समझ में आ गया होगा कि जब है ये क्या है, मेथिल एल्कोहल है और ये फास्फोरस हैलाइड से जब क्रिया कराई गई है तो हैलो क्या बना है, एल्केन बना हुआ है। तो आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, ज़रूर नोट कर लीजिए। तो अब अगला जो है, अगला रासायनिक गुण है ग्रिगनाड, ग्रिगनाड अभिक्रिया, ग्रिगनाड, ग्रिगनाड अभिक्रिया। तो ग्रिड, ग्रिगनाड अभिक्रिया क्या है, अब इसके बारे में भी समझ लेते हैं। तो ग्रिगनाड अभिक्रिया, तो ग्रिगनाड अभिक्रिया हेडिंग को पहले नोट कर लीजिए। अब इसमें क्या है, जब मेथिल एल्कोहल जो है मेथिल मैग्नीशियम आयोडाइड से जब क्रिया कराई जाती है तो मीथेन गैस बनता है। क्या लिखेंगे, जब, जब मेथिल, मेथिल एल्कोहल को, जब मेथिल एल्कोहल को किससे क्रिया कराई जाती है, methyl magnesium, methyl magnesium, methyl magnesium से क्रिया कराई जाती हैं, मैग्नीशियम आयोडाइड, आयोडाइड से क्रिया कराई जाती हैं, क्रिया कराई जाती हैं, कराई जाती हैं तो क्या बनता है, क्रिया कराई जाती हैं तो मीथेन गैस बनता है, मीथेन गैस बनता है। तो क्या बना है? मेथिल एल्कोहल को मेथिल मैग्नीशियम आयोडाइड से क्या कराई जा रही है? क्रिया कराई जा रही है। तो क्या बना है? मेथेन गैस बना है। अब यहाँ रिएक्शन लिख लेंगे, जैसे C H three O H और जो है magnesium C H three methyl magnesium iodide C H three M G I, इसका नाम क्या है? मेथिल मैग्नीशियम आयोडाइड के साथ जब क्रिया कराई जाती हैं तो क्या बनता है? सी एच थ्री यहाँ पर हो जाएगा O M G I plus जो है सी एच फोर, और सी एच फोर का नाम क्या है? मेथेन गैस। तो मेथेन गैस बनता है। तो इस रिएक्शन को जो है आप सभी विद्यार्थी क्या कीजिए, अपने कॉपी में ज़रूर नोट कर लीजिए। अब, अब हम लोग पढ़ेंगे इसका उपयोग कहाँ किया जाता है, इसका उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है मेथिल एल्कोहल का। तो यहाँ उपयोग लिख लिया जाए कि उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है। तो पहला उपयोग समझेंगे इसका उपयोग कहाँ किया जाता है। तो पहला लिखेंगे इसका उपयोग जो है एसिटिक अम्ल बनाया जाता है और जो है फॉर्मल्डिहाइड में इसका प्रयोग किया जाता है। तो लिखेंगे फॉर्मल्डिहाइड बनाने में, फॉर्मल्डिहाइड, फॉर्मल्डिहाइड बनाने में, फॉर्मल्डिहाइड बनाने में, बनाने में। तो पहला समझ में आ गया होगा फॉर्मल्डिहाइड बनाने में। दूसरा जो है एसिटिक अम्ल बनाने में, दूसरा क्या हो जाएगा? एसिटिक अम्ल बनाने में, एसिटिक, एसिटिक अम्ल बनाने में, एसिटिक अम्ल बनाने में तीसरा। और चौथा जो लिख सकते हैं ईंधन के रूप में, क्या लिख सकते हैं? ईंधन के रूप में लिखेंगे, ईंधन के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, ईंधन के रूप में, रूप में। चौथा इसका उपयोग है, चौथा इसका उपयोग होगा paint, varnish, paint, varnish, varnish, varnish आदि आदि उद्योगों में, उद्योगों में विलायक के रूप में प्रयोग किया जाता है, विलायक के रूप में, विलायक के रूप में, रूप में प्रयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। तो टोटल जो है चार यहाँ बहुत जो है इसका उपयोग बताया गया। तो ये चारों उपयोग जो है आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट जरूर कर लीजिए। तो आज जो है मेथिल एल्कोहल समाप्त हो गया। कल हम लोग पढ़ेंगे एथिल एल्कोहल कैसे बनता है, इसके भौतिक गुण क्या हैं, रासायनिक गुण क्या हैं। तो कल वाला वीडियो जो है आप सभी विद्यार्थी देखना मत भूलिएगा। तो आज का वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।